नुवर्दका देश्टक मित्रो मैं डॉक्रा आज की लाइव फ्लिनिक में आपका फागत कर रहा हूं भी लाश कुछ दिनों में मैंने काफी कुछ ट्रावेलिंग किया है सेमीना रेटेंग किया है आज जो मैं बात करने जा रहा हूं वो मैडिसिन का नाम है पोथोस उसका बुक में नाम अलग से है मट्रे मेडिका में आप देखो पोथोस से जाना जाता है तो यह मैडिसिन मुझे इसलिए बताने का मज़ हूं कि कल मैं मेरे कॉलेज को श्टुडेंट को बता रहा था कि अस्त्मा के बारे में मैं मैं मैडोरिनम सिखा रहा था उनको तो मैडोरिनम में इसलिए पेशंट अस्मा होता है या तो कव का प्रॉब्लेम होता है वो जब अपने पेट पे सो जाता है जब उसको अच्छा लगता है मतलब सेंटन्स ऐसा है कि नी चेस्ट पोजीशन उसमें पेशंट को अच्छा लगता है तब मैंने उनको एक ही पूछा कि आर्सेनिक का अस्मा कैसे बेटर होता है तो असनिक का पेशंट युजवली आगे जुब के बैठने से अच्छा लगता है कालिकार पेशंट का अस्मा है वो बेटर भाय रॉकिंग मनलब चेहर में बैठके अगर पेशंट आगे बीचे हो तो उसको अच्छा लगता है और खालिकार पेशंट का अस्मा युजवली तीन बजे वो मौनिंग में थ्री ओपलक पे वो बढ़ता है तो उस पर से एक दवाई पोथोस मुझे यादा ही जो आप से डिसकर्स करा हूँ बहुत शोटी मेडिसीन है ज्यादा तर वो रेस्प कि डश्ट वगरा से अगर आपको प्रॉब्लेम हुआ डश्ट अगर आपने इन्हेल कर दिया और आपको स्नीजिंग शिरू हो गया तो आप पोथोस को सोच सकते हैं दूसरा कि डश्ट की वज़े से या तो एलर्जी की वज़े से आपके गले को गले में बर्दीन के बाद इन्फेक्शन एलर्जी चेश्ट में जाता है और वहां उसको सांस लेने में प्रॉब्लेम होता है अस्त्मा बोलते हैं स्पाज्मोडिक अस्त्मा वार क्या होता है कि जो स्पाज्मोडिक अस्त्मा होता है उसमें पिश्ट को एंग्जैटी हो जाती है पसीना पसी सीनों और anxiety हो जाती है वो ऐसे अस्मा के पेशन में फील होता है उसको सांस लेने में प्रोब्लम आती है और डश की विजर स्ने जो भी एलरी होता चाहे स्नीजिंग हो गले का problem हो और सांस का problem हो उसमें आप पोतोस सोच सकते हैं पोतोस की एक ही best modality वह है कि अस्मा कैसे better होगा तो जब patient अस्मा का patient जब stool pass करने जाता है उसको stool pass करने के बाद उसमें अस्मा में relief मिलता है ये उसका सबसे ज्यादा इंडिकेशन है मैंने सुना है कुछ लोगों को बोलते हो कि अगर आपको अस्तमा हो और डश्ट की एलर्जी हो तो आप मेना दो मेना पोथोसनर की दवे ले लो तो आपका अस्तमा ठीक हो जाएगा लेकिन मैं मुझसे अगरी नहीं होता हूँ यह जो दवाईया है वो शौट एक्टिंग है मतलब जब भी आपको प्रॉब्लेम हुआ हो सब्सक्राइटेक है और उसका इंडिकेशन यह है कि बेटर पासिंग स्टूल तो वो देने से टेंपररी अस्तमा में रिलीफ होता है लेकिन अगर आपको मेश के लिए एलर्जी से आप पना हो तो होमईवडींग में जो constitution Medicine गुलते है constitution medicine से ही आपको लेना पड़े जिसमें माइंड आपका माइंड आपके फिलीकल जन्रल और सब कुछ देखके आपको जो दवाई सिलेक्ट करते हैं उस दवाई से ही पेशन्ट को फैदा हो सकता है तो यह बात हुई पोथोस की अच्छी दवाई और उसकी फेक्ट गले पे और चेश्ट पे अस्वा में और अस्मा बेटर बाइस चूल और जब भी अस्मा का अटक आता है तो एंजैटी हो जाती है पसी नहीं हो जाता है पिशन्ट रेश्टले सो जाता है तो यह सब बात थी पोथोस के बारे में जो हम हर एक लाई क्लिनिक के पल एक मठ्रेय मेडिकर शुरू करते हैं अभी हम बात कर रहे हैं जो क्वेशन आया है उसके दिये बात करेंगे जोती कटारिया हलो जोती कैसे हो आप मुझे लाइपोमा है लाइपोमा की वैसे देखो तो कोई दवाई नहीं है और लाइपोमा मतलब फैट्री त्यूमर बोल सकते हैं बोड़ी में बहुत सारी जगह होता है बहुत सारी कैसिस आते हैं कहीं एक जगह पे हुआ दूसी जगह ठीक हो जाता है लेकिन इसकी कोई दवाई नहीं है और मिटेगा भी नहीं हां कहीं कर जाता है यह सी जगह पर हो जाता है बड़ी में कि जैसे आपको सोने में तकलीफ हो या तो वो बड़ा होने की वज़र से आपको जो आपके रूटीन में प्रॉब्लेम कर रहा हो तो अब लाइपोमा की टीमेंट मतलब उसकी nor कोई टींट मनें है उसका ऐपरेशन चone करना होता है लेकिन मैं पूछूगा कि कितने ऐपर करवाओगे रहीं १ोग जो हमारे पास लाइपोमा की टीटमेंट के लिए आते है मेरी उनको दर है cancer का कि इसमया से cancer तो नहीं हो जाएगा इसलिए वह हमारे पास आते हैं नहीं की लाइपोमा और दूसरा की कॉस्मेटिक परपत से हमारे आते हैं लेकिन मैं बोलता हूँ आप बोल जाईए उसकी कोई ट्रिट्मेंट नहीं है जश्ट एक्सेप्टीट लाइपोमा को और उसकी कोई ट्रिट्मेंट का सोचिए मत डॉक्तर चिंतन सेलेश्कुमार जोशी माइफ इस सफ्रिंग भॉप डिस्पनिया प्लस कफ एंड यलो स्कूटम बाइलेटरल वीजीन की नॉर्मल काइंडली सजेश्ट मेडिसिन मैं सजेश्ट करूं कि डिस्पनिया भी है कफ है और यलो स्कूटम निकल रहा है और वीजिंग भी आ रहा है तो मैं सजेश्ट करूं कि मैं ऐसे केसिस में अगर उसको पानी की प्यास ज्यादा लग रही हो बार-बार थोड़ा-थोड़ा पानी पी रहा हो तो आप एंटम एंटिमोनीम आर्स दवाई जो है थर्टी पोटेंसी में वह आप तीन तीन गुली तीन से चार बार उसको दीजिए उससे उसका कब भी ठीक हो जगा कई केसिस में मैंने देखा है कि अभी ठंडा वेदर है बहुत सारी कोल्ड कहीं पर भी मतलब सारी जगह पर काफी कोल्ड वेदर है तो आई सजेश्ट की आप इस पर उसमें है पार सल्थ नाम की दवाई दीगिए मेरा ज्यान यह जो क्वेश्चन आ रहे है उसमें चला गया है इसलिए मैं मेरी लिंक हो गया है लेकिन एंटम आर्स अगर पानी की प्यास ज्यादा लग रही हो तो और ठंडी उतासर मेरे तीन साल का बच्चा है पलसों से शर्दी हो है चीक भी आ रही है रदी नोज है क्या दूम स्वाथी जी आप उसको एकोनाइट थर्टी दीजे एकोनाइट ती दिंगुली चार बर दीजे और बहुत सारा पानी आ रहा हो आंक से भी पानी आ रहा हो नाक से भी भी जा रहा हो चीक भी बहुत आ रही है तो शुर्व अत्माप एकोनाइट सुखिए वजना आप इलियम सेपा भी सोच सकते हैं लेकिन ठंडी हवा अभी ठंड की बहुत मोसम है और ठंडी हवा की वजह से प्रॉब्लम होते हैं बहुत लोगों को भी और मैं एकोनाइट द लिए देखो सेकंड डोज ऐसा कोई रूर्स नहीं है कि आप कब रिपीट कर सकते हो अगर पहले ही डोज की एक्षन चल रही हो एक डोज लिए आपको अच्छा है और कोई तकलित नहीं है तो आई सजेश्ट कि आप लंबे समय तक वेट करो मैंने तो ऐसे भी मेरे कई अगर आपको लगे के पहले डोज की एक्षन खतम हो गई है जो फायदा था वहां रूप गया है तो आप सेकंड या तो सेंग पोटेंसी में या तो हाईर पोटेंसी में आप ले सकते हैं बंश नारायन गले में खाराश भी रती है मिल्क और तिकने खाने से परेशानी बढ़ती है बंश नारायन पूछ रहे हैं उनको गले में खाराश रती है और ठंडा खाने से स्वारी मिल्क लेने से और तिखा खाने से उनको परेशानी बढ़ती है अगर आपको और ज्यादा कोई प्रॉब्लेम नहीं है तो आई सजेश्ट कि आप जो गले का प्रॉब्लेम है उसके लिए आप बिला डुना लीजिए बिला डुना 30 पोटेंसिल से सेंसेशन प्र्शन कोंते हैं कि ऑसके मुसल मोंपन सामी अर्षा काम करती है लग लेकिन और बी दवाये जल्सेंभ ईच्टी कम है तो यह सब दोई करने में और उसको प्राइब हुआ तो आप कॉरिया में कोपिलस जैसे में कॉस्टिकम बगर द्वाइय यज सकते हैं राजपृत्दार हलो आप आगे हैं सर यह डाउन्ट यू से इसमें मेडिसीम मुझे बहुत प्रोब्लेम हो रहा है आप जरूर मेरा कॉंटेक्ट कीजिए और आप मुझे मेसेज कर दीजिए आपका नंबर का यूटूब के नंबर पे या कहीं पर भी मैं आपको वादा कर रहा हूं कि मैं आपको एही नेक्ष दोशादी में कॉंटेक्ट करूगा आप शाहा हुम्य पेथी हलो नमस्कार नमस्कार योगेश कुमार सर गेश्ट्रिक हेड़ेक एच 48 इड़ीपी प्लीज एडवाइस थैंक्स यूगेश जी आपको देखना पड़े कि आपका जो ब्लड पेशर है यह फोटी एट वाले पेशन्स का एज के पेशन्स का वो ब्ल ब्लड प्रेशर रगता हो तो ब्लड प्रेशर संगी वज़े से भी टता है की एड़ेक रहता है और गास्ट्रिक प्रॉब्लम के लिए मतलब पित हम बोलते हैं कि पित सीर में चड़ गया उसकी वज़े से माइग्रेन जैसा हेडेक होता है तो उस तरह से दवाई देनी चाहिए लेकिन आई सेजेश की ब्रड प्रेशर हो तो आप रॉल फिया मदर टिंचर दस बुन तीन बार दीजिये दस दस बुन तीन बार रॉल फिया मदर निचर और अगर गैस्ट्रीग प्रॉब्लेम है तो मैं सेजेश करूं का आईदी शोर्सी कोलर आईदी सवर्सी कोलर एसिड़िटी की भी दवाई है और पेटके प्रोब्लेम की वज़े से जो गैस का प्रोब्लेम होता है यह सब के लिए इस वर्च को लुट मैं बहुत अच्छे से माइग्रेम्य यूज करता हूं बाखिया अप नगस्वामी का भी सोच सकते हैं और कार्बो वेड दवाई की बहुत अच्छ तो अगर आपको कभी बहुत प्रॉब्लेम हो गए तो अगर आपको कभी बहुत प्रॉब्लेम हो गए अलर्जी का और बहुत चीक आई या कुछ प्रॉब्लेम हुआ तो अब सब्सक्राइब सकते हैं उसमें कोई प्रॉब्लेम नहीं है बाकी हुमिएपिटिक में पेशन्ट कंस्टिटूशन मेडिसिन से ही ठीक होता है प्रॉब्लेम की वज़े से प्रॉब्लेम की वज़े से नहीं लेते हैं हम काम में इतने यह रहते हैं कि सास लेना ही हमें ध्यान नहीं रखता है तो आप प्रॉब्लेम कीजिए रोज आदा गंटा डिप ब्रीधिंग करने की हैबिट डालो और जब भी आपको बैठे हो कहीं याद आया तब भी आप डिप ब्रीधिंग करो जब भी आपको याद आये तब उन्दे उन्दे स्वास लेना का रखो उससे क्या होगा कि आपके लंग्स एक्सपंड होगे और लंग्स एक्सपंड होगे तो काफी अच्छा उक्सी जनाएगा और वीकनेस और वर्टाइक और बहुत सारे प्रॉब्लेम में उससे आपको प्रपाकर शुटकर एंग्जैटी एंड फीचर वरी हाव तो रिडियूस एंग्जैटी में दवाई का नाम मैं बताऊगा वह है आरसरी काल अगर आपको फीचर की वरी है लेकिन आप और बिटे में बताएं कि एंग्जैटी में क्या सिंप्रॉंस होता है और किस चीज की लोगों को फैमिले की एंग्जैटी होती है कि लोगों को फीचर में अपने मतलब हम को कुछ हो जाएगा तो क्या होगा तो ऐसे केसिस में एको नाइट है आरसनिक है आजेंटम नाट्री कम है इस सारी दवाईया काफी अच्छा काम करती है तो आप थोड़ा मुझे डिटेल में जब भी आई रिक्वेश्ट ऑल माई व्यूवर्स की जब भी आप कोई क्वेश्चन पूछो तो थोड़ा डिटेल में मुझे बताएं कि आपका एक्जैट सिंट्रॉम्स क्या है हुमिय बढ़ा करने के लिए बेश अचैट्रॉम्स के लिए अगर ऐसे कोई स्टेमीना बढ़ाने की दवाई है लेकिन यह एक्ञास को चाहिए को उनको प्रोटीन डाइट से मिलेगा तो उनको प्रोटीन डाइट ज़्यादा लेना चाहिए लेकिन All support सजबते हैं अल्फालबा मदर टिंचर में दस दस्गून तीन बार अनिल कुछल पुछ रहे सर्थ नाओ आड़ेज आएं टेकिंग कर्चुट एलेजी तो हो गया अनिल कुछल सर्थ नाओड़ेज संदीप कहें अंडे पुछ रहे हैं कि डिस्प्रोगेल फोर एल फाइल एसवन पें टिंगलिंग सेंसेशन इन लेग्स मोरे राइट लेग तो यह आपके clear-cut problem है और साइटी का में tingling sensation है मतलब और पूरे पैर में जा रहा है तो राइट लिग में जा रहा है तो आई सजेश्ट कि आप आप ले सकते हैं और एक जन्थो जायलम करके medicine है जन्थो जायलम दवाई भी अच्छे से इसमें वर्थ करते हैं और आई सजेश्ट कि मेरा और स्परेट वीडियो है मेरा फ्रैंड है दॉक्टर प्षांघ उनका भी अलग से हूँ है कि वो भी इस को लेरिंक्स में से वीजिंग साउंड आ रहा है और आप बताए कि कव निकलता है कि नहीं निकलता है बाकि आप स्पॉंजिया लीजिए स्पॉंजिया थर्टी पोटेंजी तिन तिन गुली तिन बात जो कव जमा हुआ हुआ बार बार उसको साथ करने काम अलग होता हो ऐसा लग रहा है कि कुछ फसा हुआ है मेरे एक सेपरेट विडियों देखे कोकस कटी जो नई क्लिनिक में मैंने बोला है उसमें भी ऐसा लगता है कि कुछ फसा हुआ है और सुबह उटता है पिशेंट तो उसको वामिटिंग सेंशेशन आता है और प्रश करते वद्वत उसको लिए आती है यह कोकस के टीके सिंटोंस है कि शाहां में बेदी एलोपेथ है रेकमेंडेट नी सर्जरी बेश मेडिसीन टू प्रिवेंट नी सर्जरी शायद उनको आप बोल रहे हो अथलेट्स का प्रॉब्लेम होगा तो उसमें है मैं सजेश्टों का रश्टॉक्स 30 एंड रूटा 30 रश्टॉक्स 30 एंड रूटा 30 रूटा जो है वह बॉन के आसपास में जो टेंडन होते हैं काटिलेज होते हैं उसकी इंजियरी के बहुत अच्छी दवाई है तो आप यह दवाई तिन दिन गुली तीन बाल लिए उस से उसमें फाइदा होगा है कि अजय घंडा माइफादर सेवंटी वन क्या मैं उन्हें डॉक्टर रेक्वेगा रूटू डॉप्स पर्टिकुलर्ली दे सकता हूं नो हिष्ट्री ओनली हाई बीपी अजय घंडा मैं रेक्विक्टर रूप्स मेरी प्रैक्टिस में इतना यूज नहीं कर रहा हूं और अगर प्रॉब्लेम नहीं है तो क्यों देना है कोई भी मेडिसेन अगर प्रॉब्लेम है तो दो और है के लिए आप कॉंबिनेशन की जगर रॉल फिया मदर टिंचर दस दस मुंत दीन बाद लिए उससे जरूर फैदा होगा अगर बॉडर लेंग ब्लट पेशर होगा ज्यादा प्लट वेशन नहीं होगा अगर 150 तक ता ब्लट वेशर होगा तो आप रॉल फिया देखे देखे लेकिन अबजर करते रहें चेक करते रहें कई बार क्या है कि वो शुटब हो जाता है तो प्रॉब्लेम हो जाता है तो आई डॉन्ट माइंड की पेशन को अगर कंट्रोल नहीं हो तो यह लोपिदी के लिए लेकिन कुछ भी करके खुद का बीपी कंट्रोल रखना चाहिए शाह हो मिपीदी किसे पूछ रहे हार्ट लोकेज के लिए हो मिपीदी में सबसे इफेक्टिव मेडिसिन कौन सी है क्रेटेगस मदर टिंचर मैं मैंने हमारी बुक्स में हो में बुक्स में एसा लिखा है कि एक डॉक्टर फॉर्टर अपरिका में एक दवाई देता था उसस और से लोगों के अब ठीक हो जाते थे तो उसके यहां लगी लोगों की लेकिन उसके किसी को बताया नहीं लेकिन में जो भी उसके पास जाता था सबको अच्क हो जाता था उसके मरने के बाद उसकी बेटी ने बताया है कि वो लोगों को अपने फादर लोगों को हाट प्रॉब्रेम ठीक करने के लिए क्रेटेगस मदर टिंचर देते थे तो क्रेटेगस क्यूब मेरे इससाब से बहुत अच्छा हाट टॉनिक है काफी कुछ दवाईया है लेकिन मैं ज्यादा तक क्रेटेगस मदर टिंचर का अच्छे से यूज़ करता हूँ शाव में भी दिक आपने बहुत क्वेशन पूछ ले हैं है और कि हईपर एक्टिव च्याइश थी हम उसक्या करें सकते हैं क्या ने सकते हैं देखो आज कल के तो सारे बहुत है फिर भी हईपर एक्टिव बच्छों में एक डिजिस प़्ाया जाता है एड़ी एच्छी एटेंशन्ट डेफिशिएंस डिसॉर्डर एडिएच्टी में हाइपर एक्टिव डिसॉर्डर उसमें बच्चा बहुत होता है बहुत इदर उदर वह बाग दोड़ करता है ऐसे केसिस में तीन दवाई आप अच्छे से यूश करता हूं हाइपर एक्टिव बच्चों कि एक है ट्योर की लिनम दूस्या है ट्यारेट डूला और एक मेडिसिन है केलकरी अफ़ॉर्स अगर बच्चे बहुत भागा दोड़ करता हो उसको बार बार शर्दी खांसी वगर्व होता हो कि स्वारी फिर से कुछ कनेक्शन इश्यू आया था कि इसलिए कि क्या हमारी क्या बात चल रही थी हाँ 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 हाइपर एक्टिव बच्चों के लिए बात हमारी हो रही थी कि अब हो गया तो मैं एक टिवर्गिलिनम चल करें अफोस और एक दवाई जो यूस कर रहा हूं वह है टेरेंटिला टेरेंटिला मेडिसिन होते ही जो बच्चे बहुत हाइपर एक्टिव होते हैं और साथ में डिस्ट्रक्टिव होते हैं जो उनको तोड़ पूड़ करते हैं कुछ भी हो तो वह डिस्ट्रक्टिव मैंने वाले बच्चे होते और दौरते गुंते रहते हैं उनके लिए मैं सजेश्ट करूगा की टेरेंटिला अभी मैं कहां था ओके अजे खना पुछ रहे हैं मैं ड्रोटर क्वेलियर्स सीथ में बहुत डेंड्रव और इचिंग है कुरूपिया दवाई यह बताएं अजे खना जी डेंड्रव के लिए मेरा सेपरेट वीडियो है फिर भी आप एक मेडिसिन है काली सल काली सल सिक्सेक्स पोटेंसी में तिन तिन गोली तीन बार आप दे सकते हैं दूसरा कि मैं एक मेडिसिन युस करता हूं थूजा थूजा थर्टी पोटेंसी में तिन तिन गोली तीम बार लेने से डेंड्रव और इचिंग में फर्क होता है और एक दवाई बता रहा हूं प्रविक्स पोटेंसी तो सीड और सेनी क्यूला और सुजा थर्टी पोटेंसी में तिन गोली तिन गोली तीन बार देना है देकिन एक बार बताओ कि आप रेगुलर्ली अच्छा शेंपू यूज़ कीजिए एंटी देनरफ शेंपू होमियोपितिक में भी बहुत आते हैं वो भी आप यूज़ कर सकते हैं दूसरा कि हपते में दो बार आप बटल मिल्क से या तो लेमन से शीर को पले वाश कर दीजि फिर शेंपू कीजिए मैंने बहुत देखा है मेरे पेशन्ट में और काफी फाइदा भी हुआ है राजी उपंचाल पूछ रहें मेडिसिन फॉर एपसेस अगर मैं तो बहुत सिंपल सा यूज़ करता हूं कि अगर पॉइल हो गया हो तो आप सिलीश्या तू हंडेड़ पॉटेंसी में तीन सुबर तीन शाम कुछ दिन देने से और रप्चर हो जाएगा और एक दवाई है फार सल फिरीश्या यह बहुत अच्छे से और मर्कुरियस यह तीनों दवाईया एपसेस के लिए बहुत अच्छी दवाईया है कि सब्सक्राइब करें कि सब्सक्राइब करें कि अगली बार जरूर उसका कुछ अच्छे रिजर्ट मुझे मिलेंगे कहीं पर मैं अच्छे से यूज़ करूगा तब आपको जरूर मेरा एक्सिरेंट शेर करूगा राज कोदर ओके थेंक यू प्रीज सेंड मी परवंध कश्यप गोल्ग्लेडर मेडिसीन लेकिन क्या है वह तो बताएए लेकिन गोल्गेडर के लिए तच्छी दवाई है फैल्टूरी फैल्टूरी थी एक्स पोटेंसी या 6x पोटेंसी मतलब उसको राइक्यूरेशन बो हो भी गोल्ग ब्लेडर के बहुत अच्छा काम करती है कि शाओ में भी सरा लव यू चैनल इस वेरी इंफरमेटी थैंक यू वेरी मच आप क्या करते हो जर आपके बारे में बताएए या आपका मेडिकर श्टूर है या आप खुट डॉक्टर हो या अभी प्रेक्टिशनर हो आप मुझे बताना और जिस तरह से आप उम्मीपिति को स्परेड कर रहे हो इसलिए आई और सो लव यू है पक्वांदास सर नमस्कार डे टैम में भी और नाइट टैम में भी लीड बहुत आती है पक्वांदास अगर नहीं ज्यादा आ रही है तो आप अपना बीट्व का वीडियो भी देखिए तो आप बीट वेल जो ब्लड टेस्ट है वह कर वा लिए अगर बीट्वेल कम हूआ हो तो बीट्वेल के लिए आप मेरा वीडियो देखिए रिख्यादा लिए और दुसरा कि एलोपिनिक दवाई ले लिए बीट्वेल में डॉक्टर से इंजेक्शन बुलते हैं लेकिन मैं बुलता हूं कि आप एक कोली रोड ले लिए उससे आपका बीट्वेल कम जो है उसमें अच्छा रिस्वंस मिलेगा और उससे आपका प्रॉब्लेम भी स्वाल हो जाएगा न कि आप दुबई में हो और आपके लिए रात को दस बजे इट्स होगे कि उस वगापके आँच बजे हुए होते हैं लेकिन यहां थोड़ा लेट भी हो जाता है ठंड भी ज्यादा है और मुझे क्लिनिक से पहुंचते पहुंचते बहुत रश हो जाता है दूसरा एक और र बेकिंग भी करना रहता है और यहां पेशन्स पी लेट हो जाए इसलिए आज मेरा लाइक लिनिक मैंने मेरी नवरंपुरा क्लिनिक से ही कर दिया है तो हैं जो दोस्तों और अगले वेनस देखो होगा तो शायद सबको यही टाइम कर दोगा तो यही टाइम पर लाइक रख सकते हैं इस इस मोर कंफरिबल टाइम फॉर एवरीवन और रुजू श्रक करने बोता है कि इस पर्फेक्ट ताइम और एंजॉय और होड़िए थैंक यू री मच और फिर से मिलेंगे थैंक यू गुट बाए बाए एंजू लाए